पुलिस के हथे चड़ा Zee News के एंकर सुधी चोदरी का शो DNA होस्ट करने वाला एंकर हुआ गिरफतार Zee News के एंकर रोहित रंजन की मुश्कले अब बढ़ गई है जी हाँ सुधी चोदरी की जगे जिस एंकर को DNA शो होस्ट करने के लिए दिया गया था अब वो टीवी स्टूडियो से सीधा जेल पहुँच गया है अब से थोड़ी देर पहले ये खबर आई कि Zee News के एंकर रोहित रंजन को नोईडा पुलिस ने गिरफतार कर लिया है वहीं 36 गड़ पुलिस भी उनकी गिरफतारी के लिए कोशिश कर रही है उनके घर पर छापे मारी की गई है Zee News के एंकर रोहित रंजन के घर मंगलवार सवेरे 36 गड़ पुलिस पहुची लेकिन उनके हाथ अभी भी खाली है क्योंकि नोईडा पुलिस ने पहले ही रोहित रंजन को गिरफतार कर लिया और 36 गड़ पुलिस भी इसी मामले में यहाँ है रायपूर पुलिस जब रोहित के घर पहुची तो उन्होंने ट्वीट कर कहा बिना लोकल पुलिस को जानकारी दिये 36 गड़ पुलिस मुझे अरस्ट करने के लिए मेरे घर के बाहर खड़ी है क्या यह कानूनन सही है रोहित ने अपने ट्वीट में यूपी के मुख्यमंत्री योगिया दितनाथ, SSP गाजियाबाद और ADG जोन लखनों को भी टेक किया हालाकि सरकार या पुलिस ने इस ट्वीट पर कोई टिपनी नहीं की रोहित रंजन के ट्वीट पर दिल्ली BJP के नेता तेजिंदर पाल सिंग बगगा ने लिखा प्लीज हेल्प शलमानी त्रिपाठी जी शलमानी त्रिपाठी ने बगगा के इस ट्वीट के जवाब में लिखा जी वहीं 36 गड़ पुलिस ने कह दिया कि सूचित करने का कोई नियम नहीं है एंकर रोहित रंजन के इस ट्वीट का जवाब देते हुए 36 गड़ की रायपर पुलिस ने लिखा सूचित करने के लिए ऐसा कोई नियम नहीं है फिर भी अब उन्हें सूचित कर दिया गया है पुलिस टीम ने कोट का गिरफतारी वारंट दिखाया है आपको सयोग करना चाहिए, जाच में शामिल होना चाहिए और अपना बचाव अदालत में रखना चाहिए रोहित रंजन के खिलाफ चत्तिसगर और राजस्तान में कई मुकदमे दर्ज हुए है दरसल कॉंग्रेस कारोप है कि पिछले दिनों एंकर रोहित रंजन ने अपने स्पेशल टीवी शो डियने में राहुल गांधी के बयान को तोड मरोड कर दिखाया था इससे उनकी छवी धुमिल हुई है दरसल मामला ये था कि राहुल गांधी ने वाइनाड में अपने दफ्तर पर हमला करने वाले लोगों को माफ करते हुए कहा था कि वो बच्चे हैं उनके कोई करवाई नहीं करनी चाहिए वो बच्चे थे बच्चों से गलती हो गई इस बयान की क्लिप वाइरल हो गई लगातार सोशल मीडिया पर इस बयान को इस सरे से दिखाया जाने लगा कि राहुल गांदी इतने संगीन आरोप के जो आरोपी हैं उनको बच्चा कह रहे हैं तो इससे राहुल गांदी की छवी पर दाग जरूर लिगा इस मामले में 36 गड में कैफ़ायर दर्ज हुई है वहीं दो दिन पहले नोईडा में Zee News के दफ्तर के बाहर भी परदशन हुआ था जहां पुतला फूकने के आरोप में 19 कॉंग्रेस कार्यकरताओ की गिरफतारी भी हुई थी उसके बाद से ही कॉंग्रेस समलावर है और रोहित रंजन पर कई राजों में इस बयान को लेकर मुकद में दर्ज हुए है हाला कि रोहित रंजन ने उसके बाद माफी मांग ली थी उन्होंने लिखा था कि गल्ती से मानविय भूल से ये बयान चल गया इसके लिए हम माफी मांगते हैं लेकिन तब लोगोंने सवाल किया था कि ऐसी गलती आप अमिश शा या नरेंदर मोदी के मामले में क्यों नहीं करते इस मामले में कॉंग्रेश शाषित राज्यों में कई जगे मुकद में दर्ज हुए हैं और ऐसा माना जा रहा है कि रोहित रंजन की मुश्कले कम नहीं होने वाली उन्हें गिरफतार कर जेल में भीजा जाएगा हलाकि नोईडा फुले से इस मामले में क्या कदम उठाती उस पर हमारी नजर बनी हुई है कोई अपडेट आता है तो हम आप तक ज़रूर पहुचाएंगे आपसे अपील है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें Bureau Report The News Week